अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम बहुत ही यम्मी सा, टेस्टी सा Jam बनाकर तैयार करेंगे। mixed fruit jam हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। बाज़ार में बहुत सारे जैम्स अवेलेबल होते हैं, लेकिन हम बच्चों को घर का खाना प्रेफर करते हैं, जो कि बच्चों के लिए बहुत हेल्दी रहेगा और बच्चों को घर पर अपने हाथ से बनाकर खिलाने में बहुत मज़ा आता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल और इजी वे में बनाकर तैयार करेंगे। इस पे हम घर पे अवेलेबल फ्रूट्स का यूज़ कर सकते हैं। बाज़ार में बहुत सारे फ्रूट्स अवेलेबल हैं। इस वक्त हम अंगूर ले लेंगे, सेब ले लेंगे, पपाया ले लेंगे, ऑरेंज ले लेंगे, ड्रैगन फ्रूट ले लेंगे, हम शहतूत ले लेंगे, हम इसमें स्ट्रॉबेरीज ले लेंगे, जाम ले लेंगे, जो फ्रूट्स घर में अवेलेबल है वो डालेंगे। सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे जिसमें हमने अंगूर डालिए हैं, ग्रीन अंगूर। उसके बाद हम इसमें गोवा यानी कि जाम डालेंगे, एप्पल डालेंगे, स्ट्रॉबेरी डालेंगे, रेड कलर के हम इसमें अंगूर ऐड करेंगे, पापाया ऐड करेंगे। अब हम इसमें ढेर सारा अनार भी ऐड करेंगे और अब हम इसमें काले अंगूर ऐड करेंगे और ड्रैगन फ्रूट ऐड करेंगे हम एक अदद। अब हम इसमें एक एप्पल ऐड करेंगे और एक छोटी कप हम इसमें शहतूत ऐड करेंगे, एक ऑरेंज ऐड करेंगे। मैंने जितने घर में फ्रूट्स अवेलेबल थे वो मैंने ऐड किए हैं। आप अपने हिसाब से जो भी घर में फ्रूट्स अवेलेबल है वो ऐड कर सकते हैं। हाँ, लेकिन इसमें एप्पल, अनार और ड्रैगन फ्रूट और स्ट्रॉबेरीज ज़रूर ऐड करें, जिससे टेस्ट बहुत इन्हेंस होता है। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। मैंने 150 ग्राम्स इसमें चीनी ऐड की है फ्रूट की क्वांटिटी के हिसाब से। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इक्वली अगर देखना हो तो फ्रूट की क्वांटिटी के हिसाब से, वेट के हिसाब से हम इसमें चीनी ऐड करेंगे सेम क्वांटिटी के हिसाब से। अगर पल्प के हिसाब से हम इसमें ऐड करेंगे तो पल्प के सेम क्वांटिटी ऐड करेंगे। फ्रूट्स चूँकि वेट में ज़्यादा होते हैं, इसको पकाकर हमने पीसना होता है, तो हम इसमें क्या करेंगे, 300 ग्राम्स मैंने टोटल फ्रूट ले लिए थे तो उससे हाफ क्वांटिटी में मैंने इसमें चीनी ऐड की है। आप इस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर हमने इसको तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए अच्छी तरह से पकाना है और हर एक मिनट बाद इसको एक तरह से मिक्स करना है। एक बार मिक्स चम, चम्मच की मदद से इस तरह से अच्छी तरह से मिला लें। इसको मिलाते जाएं, गैस के फ्लेम पर पकाते जाएंगे ताकि फ्रूट्स हमारे अच्छी तरह से चीनी में घुल जाए, अच्छी तरह से हमारा घोल बनकर रेडी हो जाए चीनी का। इसमें फ्रूट्स हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। करीब आठ से दस मिनट के लिए हमने इसको पका लिया था। अब हम इसको ठंडा करने के लिए साइड में रख देंगे। जब अच्छी तरह से हमारा ये मिक्सचर ठंडा हो जाए तब हम इसको क्या करेंगे, एक ब्लेंडिंग जार में ट्रांसफ़र करेंगे और उसको अच्छी तरह से पीस लेंगे हम। देखिए, शुगर सिरप में अच्छी तरह से फ्रूट्स को पकाने के बाद, ठंडा करने के बाद बहुत ही एकदम यम्मी सा इसका लुक दिख रहा है। अब हम इसको एक ब्लेंडिंग जार में पीस लेंगे अच्छी तरह से। इस तरह से पीसने के बाद हम क्या करेंगे, एक छन्नी की मदद से अच्छी तरह से इसको छान लेंगे हम।
देखिए इस तरह से, ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा जो बीज है, जो भी एक्स्ट्रा इसमें पल्प है, वो निकल जाए। देखिए इस तरह से हमने इसको छानना है। अब हम क्या करेंगे, ये सेम प्रोसेस है जितना भी हमने फ्रूट्स को अच्छी तरह से हमने मिक्सचर रेडी किया है, तमाम इसके फ्रूट्स को हम पीस लेंगे। इसी तरह से हम जो भी हमारा प्योरे है उसको हम अलग कर लेंगे। देखिए इस तरह से छन्नी की मदद से छान कर। देखिए लास्ट भी हमारा ट्रिप हो चुका है। अच्छी तरह से हमने सारा जो हमने फ्रूट्स को पका लिया था, सारा इसमें हमने ब्लेंडर की मदद से पीस लिया है। देखिए सारे मिक्सर को एक जगह हम अच्छी तरह से छान लेंगे। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है इसकी। देखिए अच्छी तरह से छानते हुए हमने सारे पल्प को अलग कर लिया है। छन्नी से भी सारा हमारा पल्प एक्स्ट्रा जो है वो निकाल लेंगे। ज़बरदस्त सा हमारा Jam का प्यूरे रेडी हो चुका है। अच्छी तरह से हमने इसको दोबारा से पकाना है। हम एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे और गैस के फ्लेम को हाई कर लेंगे। इसमें हमने जो भी प्योरे फ्रूट्स का रेडी किया है उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम उसको थिक होने तक अच्छी तरह से पकाना है हाई फ्लेम पर। इसकी लाइफ अच्छी तरह से रखने के लिए, यानी कि इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए और इसको Jam हमारा अच्छी तरह से रहने के लिए, इसकी लाइफ बढ़ाने के लिए हमने इसमें एक नींबू का जूस ऐड किया है। अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। और हाँ, सेकेंड टाइम जब हम पका रहे हैं तो इसको कंटिन्यू मिलाना होगा, वरना ये नीचे से लग जाएगा। आठ से दस मिनट हमें इसी तरह से पकाना है इसको। तो लीजिए पकते हुए अभी चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तकरीबन फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट ये गाढ़ा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसको इसमें हम कलर ऐड करेंगे, red fruit food colour add करेंगे दो चुटकी के करीब। एकदम टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको डालना चाहे तो ऐड करें, वरना इसको स्किप कर सकते हैं। तो लीजिए इसी तरह से इसको थिक होने तक, यानी कि गाढ़ा Jam की शक्ल में आने तक अच्छी तरह से पकाना है हाई फ्लेम पर। करीब आठ मिनट हो चुके हैं। हमने इसको कंटिन्यू मिक्स करते हुए पकाया है, वरना ये नीचे से लग जाएगा। आपको भी इसी तरह से पकाना है। थोड़ा सा पेशेंसी की ज़रूरत पड़ती है इसको पकाने के लिए। तकरीबन हमारा Jam अच्छी तरह से पक चुका है। करीब नौ मिनट हो चुके हैं। देखिए थिकनेस हमारी Jam की आना स्टार्ट हो चुकी है और एक मिनट के लिए हम इसको पका लेंगे ताकि परफेक्ट कंसिस्टेंसी इसकी आ जाए। तो लीजिए और एक मिनट हो चुके हैं, यानी कि टोटल दस मिनट मैंने इसको पका लिया है। ज़बरदस्त से हमारा Jam बनकर रेडी हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ऑफ़ करने के बाद भी एक दो मिनट के लिए हमने इसको मिक्स करना है ताकि ये नीचे से ना लगे और लम्स भी इसमें बिल्कुल ना आए। तो लीजिए ज़बरदस्त हमारा Jam बनकर रेडी हो चुका है। इसको कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए रख देंगे आधे से एक घंटे के लिए। एक घंटे बाद हमने इसको एक जार में ट्रांसफ़र करना है। ज़बरदस्त सा हमारा Jam, mix fruit jam घर पर बना बनकर तैयार हो चुका है। सिर्फ 45 से 50 मिनट्स के अंदर अंदर हमने जैम्स जो फ्रूट्स जो घर में अवेलेबल होते हैं उससे हमने बच्चों के लिए Jam बनाकर तैयार कर लिया है।
कितने आसान और सिंपल वे में हमने Jam बनाकर तैयार किया है। घर में फ्रूट्स तो अवेलेबल रहते ही हैं, उससे हमने Jam बनाकर इजीली तैयार कर सकते हैं। देखिए कितना शानदार और यम्मी सा हमारा Jam बनकर रेडी हो चुका है। देखिए बच्चों को इस तरह से हम लगाकर सर्व कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप एक बार घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ रेसिपी शेयर करें। मिक्स फ्रूट की जगह हम इंडिविजुअल फ्रूट्स यानी कि दो से तीन फ्रूट्स के साथ भी हम Jam बनाकर इजीली घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। सेम प्रोसेस होगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो आप मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगले ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।